Hello friends, welcome to my channel Srishti study channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की, यानी कि Indus valley civilization के बारे में। आज के इस वीडियो में हम सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो आपका एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं तो सारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का हमारा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो है हमारा सिंधु घाटी सभ्यता की पार्ट टू है। ऑलरेडी हमने पार्ट वन को डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके चैनल पर देख सकते हैं। काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हुए थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से रिलेटेड सारे एग्जाम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो अपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। तो चलिए देख लेते हैं हम आज के क्वेश्चन को। तो आज हमारा फर्स्ट नंबर पर क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार पाया गया है। यहाँ पे फोर ऑप्शन मेंशन है। ऑप्शन ए हड़प्पा में, ऑप्शन बी है मोहनजोदड़ो में, ऑप्शन सी है रोपड़ में, ऑप्शन डी हमारा कालीबंगन में। तो यहाँ पे जो होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मोहनजोदड़ो में। सिंधु घाटी सभ्यता का जो विशाल स्नानागार पाया गया है वो मोहनजोदड़ो में पाया गया है। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और विशाल स्नानागार जो है ये हमें मिला हुआ है और इसके चारों ओर जो है सीढ़ी तथा कमरे मिले हुए हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस देश ने मोहनजोदड़ो के प्रसिद्ध नर्तक कन्या की प्रतिमा वापस देने के लिए कहा है? बांग्लादेश ने या भूटान ने या चीन ने या पाकिस्तान ने? तो कांसे की नर्तकी की जो मूर्ति है वो मोहनजोदड़ो यानी लरकना जिला सिंधी से मिली हुई है और ये जो है वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा है और पाकिस्तान ने उस पर अपना हक बताते हुए भारत से उसे वापस करने को कहा है। तो यहाँ पर जो होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, पाकिस्तान हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी। तो सिंधु अर्थव्यवस्था की जो ताकत थी वो कैसी थी? कृषि या व्यापार या चौक पर बनाए गए मिट्टी के बर्तन या बढ़ईगिरी थी। तो सिंधु अर्थव्यवस्था की जो ताकत थी वो कृषि थी। क्या थी सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत? तो कृषि थी। और यह जो है कृषि इनकी व्यापार वृद्धि के लिए जिम्मेदार था। ओके, और ये जो कृषि था इसकी अधिशेष उसी अनुपात में बढ़ते व्यापार से यह सभ्यता नगरीकरण की प्रक्रिया की तरफ उनको उन्मुख भी हुई थी। तो यहाँ पे जो होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कृषि। सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत जो थी कृषि थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता या मिस्र की सभ्यता या माया सभ्यता। तो यहाँ पे जो होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मेसोपोटामिया की सभ्यता। विश्व की जो है सबसे प्राचीन सभ्यता अगर बात करें तो मेसोपोटामिया की सभ्यता है। और मेसोपोटामिया शब्द का जो यूनानी अर्थ होता है दो नदियों के बीच होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है हमारा कि मेसोपोटामिया शब्द का जो है यूनानी अर्थ क्या होता है, तो दो नदियों के बीच होता है। और यह जो है इराक की दजला और फरात नदियों के बीच में पड़ता है। ये भी इंपॉर्टेंट है कि ये जो है कहाँ पड़ता है, तो ये इराक की दजला और फरात नदियों के बीच में पड़ता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल पाकिस्तान में है? लोथल, कालीबंगन, आलमगीर या हड़प्पा। तो यहाँ पे जो होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, हड़प्पा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? विष्णु की, पशुपति की या इंद्र की या वायु देवता की? तो यहाँ पे जो होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पशुपति की। सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो पशुपति शिव की पूजा करते थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा निम्न में से किस नदी के किनारे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के अवशेष पाए गए हैं? तो पाए गए थे किस नदी के किनारे? रावी, सिंधु या ब्यास या ए और बी दोनों। तो सैंधव सभ्यता जो थी एक विस्तृत भूभाग पर त्रिभुजाकार क्षेत्र में फैली हुई थी। किस, कैसे में फैली हुई थी? तो त्रिभुजाकार क्षेत्र में फैली हुई थी। और इस सभ्यता का जो उत्तरी बिंदु था वो दक्षिण बिंदु सुतकोटदा में जो है सुतकोटदा में था। ओके, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है। तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या है? तमिल, खरोष्ठी, अज्ञात या ब्राह्मी। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है वो अज्ञात है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये जो है हमारा सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है, जो लिपि मिली हुई है, इसकी जो है दो विशेषताएं कितनी है? टू जो है विशेषताएं हैं, वो कौन कौन सी है और ये विशेषताएं के कारण ही इसे सिंधु और ये विशेषताएं जो है, इस विशेषता का कारण ही इस सभ्यता की लिपि अभी तक हमें अज्ञात है। ओके, और वो विशेषता कौन सी है? तो फर्स्ट है हमारा आम लेखन पद्धति के विपरीत यह दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी और इस लिपि, लिपि का अभी तक किसी सभ्यता की लिपि या शब्दों के साथ सामंजस्य नहीं है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो है सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि मिली हुई है उसकी दो विशेषताएं हैं, वो कौन कौन सी है जिसके कारण ये जो है इस सभ्यता की लिपि अब तक अज्ञात है। तो फर्स्ट है आम लेखन पद्धति के विपरीत यह दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी और इस लिपि का अभी तक किसी सभ्यता की लिपि या शब्दों के साथ सामंजस्य नहीं है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा इमारत कौन सा था? विशाल स्नानागार, अन्नागार या बड़ा भवन या दो मंजिला इमारत। तो मोहनजोदड़ो में जो है सबसे बड़ी इमारत ये जो है अन्नागार ही है। ओके, और ये जो है हड़प्पा में मिले छः अन्नागारों के बराबर है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। और अगर हम बात करें मोहनजोदड़ो से मिली हुई अन्य इमारत की तो विशाल स्नानागार हो जाएगा, महाविद्यालय भवन हो जाएगा, पुजारी की मृत्यु हो जाएगा, मृत्यु सॉरी पुजारी की मूर्ति एंड विशाल स्नानागार, महाविद्यालय भवन ये हो जाएगा। ये मोहनजोदड़ो से मिली हुई अन्य इमारत का नाम है विशाल स्नानागार, महाविद्यालय भवन, पुजारी की मूर्ति। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा विशाल स्नानागार पाया गया था हड़प्पा में, लोथल, चन्हुदड़ो या मोहनजोदड़ो। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा, मोहनजोदड़ो। विशाल स्नानागार जो है मोहनजोदड़ो में मिला हुआ है और विशाल स्नानागार को मार्शल ने विश्व का एक आश्चर्यजनक निर्माण कहा है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विशाल स्नानागार हमें कहाँ से मिला हुआ है, तो मोहनजोदड़ो से मिला हुआ है। और ये जो है विशाल स्नानागार को किसने, तो मार्शल ने विश्व का एक आश्चर्यजनक निर्माण कहा है। और यह जो है 11.88 मीटर लंबा है एंड 7.01 मीटर चौड़ा है और 2.43 मीटर गहरा। ये उतना डाटा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये इंपॉर्टेंट है कि विशाल स्नानागार जो है हमें मोहनजोदड़ो से मिला हुआ है और विशाल स्नानागार को मार्शल ने विश्व का एक आश्चर्यजनक निर्माण कहा है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D Mohenjodaro. Next question है हमारा, किसकी मूर्ति सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना थी? नटराज, नर्तकी की मूर्ति या बुद्ध या नरसिंहा। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, नर्तकी की मूर्ति। मोहनजोदड़ो से जो है नर्तकी कन्या की मूर्ति मिली हुई है और ये जो ये जो है कांसे की बनी हुई है। और इस रचना से हमें सैंधव सभ्यता के लोगों द्वारा धातु गलाने की प्रक्रिया का भी पता चलता है। और जैसे कि कांसा, टीन व तांबा को मिलाकर ये जो है बनाया जा सकता है। और दूसरा अगर बात करें तो मूर्ति से उनके उत्कृष्ट शिल्प कला से परिचित होने का प्रमाण भी हमें मिला हुआ है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इतना ही क्वेश्चन था आज का हमारा। तो फ्रेंड्स आज तक हम इतना ही रखते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल पे अगर नया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ओके, आज तक हम इतना ही रखते हैं। Till then bye bye, thanks for watching.